रमेश बिदूडी के अटेकिंग जुबान जब हुई दानिश रली पर महर्बान इंडिया में मायवती की होने लगी बात दानिश को राहूल ने गले लगाया अखलेश ने कहा दानिश तो अपने हैं जब हुई ऐसी बात तो उपने लगे सवाल केहने बात कह रहे हैं दाने शली खोलेंगे इंडिया मायवती के लिए दर्वासी अखलेश राहुल ने दे दिये संके इंडिया में ब्यांबाती की सियासत पर चर्चा होने लगी फिर एटकर ले लगने लगी मायवती अपने एलान को तोड़ने वाली हैं जो कहा था उससे मुकरने वाली है अब मायावती अगर ऐसा कर लेती है तो बीजेपी की मुसीबते यूपी में बढ़ने वाली है एक बार फिर से कहा जा रहा है विपक्षी पार्टियों का समू इंडिया ने अपनी और से फिर से प्रियास किया फिर से मायावती को संकेत दिय चलिए फिर से हम दोस्ती करते हैं और बजहा बने हैं अम रोहा से BSP सांसर दानेशली BSP सांसर दानेशली पर BJP सांसर रमेश मिदूरी की गालियों ने विपक्ष का सुर एक कर दिया दानेशली से मुलाकात के बाद गले लगाकर राहुल गांदी ने बड़ा संकेत दिया राहुल के हमदर्दी के बाद अखलेश यादम ने कहा कि दानेशली 2019 में सपा बसपा गटबंदन में चुनाव जीते थे वो सपा के भी है बीजेपी और बीएसपी के सांसत के रड़ाई से यूपी में इंडिया गटबंदन में मायवती के एंट्री को लेकर अटकले लगने लगी लेकिन सवाल यही है कि अभी तक बीजेपी और कॉंग्रिस से दूरी बनाकर चल रही मायवती के लिए क्या दानेश अली इंडिया गटबंदन में एंट्री का दर्वाज़ा खोल पाएंगे सियासी गल्यारों में ये बात दौड रही है विशले शकों के एक सम्हू में खूब हो रही है चर्चा माना जा रहा है कि जैन चौदरी के आरेलडी और यूपी कॉंग्रिस के कई निता चाहते हैं कि बीएसपी भी गटबंदन में रहे ताकि दलित या मसलमान में रत्ती भर कंफ्यूजन ना हो 2019 में सपा बीएसपी आरेलडी साथ लड़े थे फिलाल इंडिया में सपा आरेलडी और कॉंग्रिस हैं मायवती कॉंग्रिस और बीजेपी दोनों से दूरी बना कर चल रही है लेकिन विपक्षी दली से बीजेपी को फायदा पहुचाने वाला कदम बताते हैं विपक्षी दलीतों में सबसे बड़ी आबादी जाटव समुदाय के हैं कुल दलीत आबादी का 50% हिस्सा जाटव है मायवती खुद इस समुदाय से आती है मायवती का गराफ गिरा पर अभी उनका बोट बैंक है यही बजाए कि आरेलडी और कॉंग्रिस चाहती है कि मायवती इंडिय गटवंदन को नुकसान पहुंचा सकें मायवती इंडिया गटवंदन के साथ चुनाब नहीं लड़ती हैं तो जादा नुकसान इंडिया गटवंदन को हो सकता है ऐसी स्थिती में बीजेपी को फायदा होगा बीजेपी के चाहत यही है कि बीजेपी विपक्षी मकाबले 2019 में 10 सीट पर जीत मिल गई फिर भी मायवती ने गटबंदन को तोड़ते बक्त सपाका वोट ना मिलने का आरोप लगाया फिर यूपी में 2022 में उदान समा चुनाब बसपा अपने दंप लड़ी और सिर्फ एक सीट जीत सकी